नमस्कारः। अस्मिन् कालांशे वयं कोविदस्य पाठ्यक्रमस्य अन्तर्गते दशमस्य पाठस्य द्वितीयं खण्डं पठामः। विषयः अस्ति णत्वं। कः विषयः? णत्वं। कः अभिप्रायः अनेन? अत्र स्पष्टं कृतमस्ति, यदा न वर्णः, कः वर्णः? न वर्णः। कः न वर्णः? तवर्गस्य पञ्चमः वर्णः न वर्णः, त थ द ध न। अस्य वर्णस्य तवर्गस्य पञ्चम वर्णरूपेण अर्थात् ण, पुनः वदामि ण रूपं भवति, तदा एषा प्रक्रिया णत्वम् इति कथ्यते, अर्थात् णकारस्य भावः। अतः एषा प्रक्रिया न यदा ण भवति, या प्रक्रिया अस्ति, एषा प्रक्रिया णत्व इति अन्तर्गते आगच्छति। कदा भवति वयम् अधुना पठिष्यामः। पूर्वं कानिचित् उदाहरणानि पश्यामः। अत्र अहं शब्दान् लिखितवान्, पदानि लिखितवान्। कृष्णः, कीर्णः, विष्णुः, पितॄणाम्। अत्र वयं सर्वत्र पश्यामः कृष्णः न अस्ति, कीर्णः न अस्ति, विष्णुः न अस्ति, पितॄणाम् अत्रापि न अस्ति। अहम् एतेषां पदानां वर्तनी विन्यासमपि लिखितवान्। वर्तनी विन्यासे भवन्तः पश्यन्तु, कृष्णः क ऋ श ण अः, कीर्णः क ई र ण अः, विष्णुः व इ श ण उः, पितॄणां प इ त ऋ ण आम्। सर्वत्र वयं पश्यामः अत्र ण वर्णस्य प्रयोगः कृता वर्तते। एषः एव मुख्यः प्रश्नः, अत्र ण किमर्थम्? तस्मिन् सन्दर्भे एव एषः पाठः अस्ति।
तत्र अहं सूत्रद्वयं लिखितवान्, स्पष्टीकरणं करिष्यामि। तस्मात् पूर्वम् एकम् अन्यं बिन्दुं पश्यामः। भवन्तः द्रक्ष्यन्ति अत्र ण वर्णात् पूर्वं श आगच्छति, ण वर्णात् पूर्वं र आगच्छति, ण वर्णात् पूर्वं पुनः श अस्ति, अत्रापि ण वर्णात् पूर्वं ऋ अस्ति दीर्घरूपेण। यदा अत्र ण आगतमस्ति तस्य मुख्य कारणम् इदमेव श र ऋ इति। अस्य स्पष्टीकरणम् अत्र अहं किञ्चित् सूत्ररूपेण कृतवान्। र श ऋ तत्पश्चात् न आगच्छेत्, परन्तु अग्रे अहं लिखितवान् किञ्चित् सङ्केतं दत्तवान्, अन्तिम न भवेत्, अर्थात् एषः न अन्तिम वर्णः न, न पश्चादपि किमपि अस्ति। यथा अत्र ण पश्चात् अह अस्ति, अत्रापि ण पश्चात् अह अस्ति, अत्रापि ण पश्चात् उः अस्ति, अत्रापि ण पश्चात् आम् अस्ति। अत्र वयं सर्वत्र पश्यामः ण इति अन्तिमः वर्णः न अस्ति। ध्यातव्यम्, अन्तिमः वर्णः न भवेत्। स्पष्टीकरणं पश्चात् वयं पुनः करिष्यामः, परन्तु किञ्चित् अवधानम् अत्र भवेत्। यदि एतादृशी स्थितिः भवति, अर्थात् र श ऋ इति वर्णानां पश्चात् न आगच्छति, न पश्चात् अपि यदि किमपि अस्ति, अन्तिमः वर्णः न इति, तदा न वर्णः ण रूपेण भवति। न वर्णस्य परिवर्तनं कथं भवति? ण रूपेण इति। अत्र अहं लिखितवान् परिणामः, अत्र अहं लिखितवान् निमित्तं, कोष्ठक मध्ये लिखितवान् कारणं किमर्थम्, अत्र न ण किमर्थम् अभवत् अथवा कथम् अभवत्? र श ऋ इति कारणात्, अर्थात् र श ऋ इति कारणं। तकनीकी रूपेण कारणं संस्कृतव्याकरणदृष्ट्या निमित्तं कथ्यते, अर्थात् निमित्तम् अस्ति, कारणम् अस्ति र श ऋ कस्य कृते? न वर्णः यदा ण भवति एतस्य कृते।
अतएव एषा प्रक्रिया णत्व प्रक्रिया कथ्यते। संस्कृत व्याकरण में वह प्रक्रिया न का हम ण में परिवर्तन करते हैं तो वह प्रक्रिया णत्व प्रक्रिया कहलाती है। णत्व का अर्थ यही है ण का भाव। और यदि हम फिर देखें इसे, जो मैंने संस्कृत में आपको बताया, कुछ स्थिति ऐसी आती है जिसमें न ण में परिवर्तित हो जाता है। कब होता है? तो कुछ उदाहरण लिए थे। कृष्ण, कीर्ण, विष्णु, पितृणाम। इनका हम यदि वर्तनी विन्यास करते हैं, क, रि, श, ण, अह, इस प्रकार से चारों पदों का मैंने वर्तनी विन्यास जब किया तो हम देख रहे हैं इन सब में ण आया है। और फिर एक बात बताई, इनसे पहले देखिए, ण से पहले श आ रहा है, यहाँ र आ रहा है, यहाँ फिर श आ रहा है, यहाँ री आ रहा है। और फिर एक और बिंदु महत्वपूर्ण है, ण अंतिम वर्ण नहीं है, ण के पश्चात भी कुछ है, जैसे कृष्ण में अह है, कीर्ण में भी अह है, विष्णु में उ है, पितृनाम में आम है, अर्थात ये अंतिम नहीं है। ऐसी स्थिति जब र, श, री के बाद न आ जाए और न के पश्चात फिर कुछ आ रहा हो, वह अंत में नहीं हो, तब न ण में परिवर्तित हो जाता है। एक मैंने बात कही, न जो ण में बदलेगा वह अंतिम नहीं होना चाहिए। क्या अर्थ है इसका फिर देखेंगे, लेकिन तत्काल दृष्टि से हम एक शब्द लेते हैं, पद लेते हैं रामान। अब यहां देखिए न अंत में है, न के बाद कुछ नहीं है, इसलिए हम इसे कहेंगे पदांत, पद के अंत में, अर्थात पद के अंत की स्थिति नहीं होनी चाहिए, यह कहने का भाव है। न को ण में परिवर्तित करने का कारण क्या है? र, श और री, ये तीनों निमित्त कहलाते हैं। हम कारण को निमित्त के रूप में लेते हैं, तकनीकी भाषा में यह है। इस पूरी बात को दो सूत्रों के द्वारा स्पष्ट करने का प्रयास किया गया है। एक सूत्र है रषाभ्याम नोणः समान पदे। क्या अर्थ है इसका? देखिए, रषाभ्याम यहां द्विवचन है क्योंकि इसमें र और श है, यानी र और श के पश्चात नो णः, न को ण हो जाए, र श पश्चात न वर्णस्य परिवर्तनम ण रूपेण भवति। साथ में एक शर्त दी है, तत्र एकं बिंदु अपि विशिष्ट रूपेण उक्तम अस्ति, समान पदे, अर्थात पद समान होना चाहिए। जैसे कृष्ण यह समान पद है, कीर्ण यह समान पद है, विष्णु यह समान पद है, पितृणाम यह समान पद है। अनेन प्रकारेण र श पश्चात यदि न आगच्छति, पुनः न समान पदे अस्ति, पृथक पदे न, मैं फिर बता रहा हूं, समान पद में र श के पश्चात न आने पर न इति वर्णः इति व्यंजन वर्णः ण रूपम स्वीकरोति, न ण का रूप लेता है, न ण में परिवर्तित हो जाता है। हमने यहाँ र और श के संदर्भ में देखा और उदाहरण भी हम देख रहे हैं। कृष्ण में श है, कीर्ण में र है, विष्णु में श है, तो फिर आप कहेंगे पितृणाम में कैसे हुआ? उसके लिए फिर एक नियम है जो वार्तिक के रूप में अर्थात बाद में आया, रीवर्णात्, रीवर्ण के पश्चात, रीवर्ण से पश्चात अपि नस्य णत्वं वाच्यम, न को ण बना दिया जाना चाहिए। णत्वम ण का भाव, तो री वर्ण के पश्चात भी यदि ऐसी स्थिति आती है तो न को ण में परिवर्तित कर देना चाहिए। तो इन दोनों सूत्रों से न को ण हुआ है, श, र और री आने के पश्चात, और मैं पहले बता चुका हूं र श री कारण है न को ण में बदलने के, इसलिए ये निमित्त कहलाते हैं, और जो ण में परिवर्तन हुआ है वो परिणाम कहलाया है, और यही परिणाम कहलाता है णत्वम। अब कुछ बात और सोची जा सकती है। एक बात तो बताई कि समान पदे, और यहाँ हमने देखा रामान, यहाँ मैंने न को ण नहीं बनाया, क्यों नहीं बनाया? और एक बिंदु अलग सोचते हैं, क्या सीधे र श री के पश्चात न आए तभी परिवर्तन होता है, या फिर कभी-कभी कुछ और वर्ण आ जाते हैं तब भी परिवर्तन हो सकता है। जैसे उदाहरण लेते हैं, रामा णाम, यहां भी ण बना हुआ है। इसी प्रकार से रामेण, यहाँ भी ण आया हुआ है। ऐसे अनेकों उदाहरण हैं जो अब हम देखेंगे। आखिर और कौन सी वो परिस्थिति हो सकती है जब न ण में परिवर्तित होता है? आइए अब इसे समझने का प्रयास करते हैं। आगम्यताम अधुना वयं पुनः पश्यामः न वर्णस्य ण रूपं कदा भवति, यदि तत्काल पश्चात आगच्छेत् अथवा उभयोः मध्ये केचन अन्ये वर्णाः अपि आगच्छन्ति। क्या तत्काल आ जाए या उन दोनों के बीच में कुछ और वर्ण भी आ जाएं? इस बिंदु को हम देखने का, समझने का प्रयास उदाहरणों के साथ करते हैं। वयं चर्चां कुर्मः स्म किं सर्वदा र श रि पश्चात न आगच्छेत्, तदपि अंतिम रूपेण न, तदैव न इति वर्णः ण इति वर्णस्य रूपं स्वीकरोति अथवा उभयोः मध्ये अन्ये अपि केचन वर्णाः भवेयुः। अर्थात निरंतर उस र, श और री के पश्चात आए अथवा बीच में कुछ वर्ण भी हो सकते हैं जिन्हें हम बाधक और अबाधक के रूप में लेते हैं। अब हम इस बिंदु को थोड़ा सा उदाहरणों से समझेंगे। यहाँ देखिए, मैंने तीन उदाहरण आपके सामने लिखे हैं। ये तीनों उदाहरण आपकी पुस्तक कोविद के अंतर्गत दिए गए हैं। कृपया आप उसे वहां देखिए। पृष्ठ संख्या पंचदश अधिक द्विशतम, दो सौ पंद्रह, इस पृष्ठ पर आप उसे देखिएगा। ब्रह्मणः रूप्यकाणि ग्रहाणि, मैंने इन पदों का तनी विन्यास भी किया है, इन पदों का वर्ण विन्यास भी किया है। यह पद ब, र, अ, म, अ, ण, अह इन वर्णों में है। रूप्यकाणि र, उ, प, य, अ, क, आ, ण, इ, इस पद में ये वर्ण हैं। ग्रहाणि ग, ऋ, ह, आ, ण, इ, ये वर्ण इस पद में हैं। अब यहां देखिए सभी में ण बना है। एक बिंदु तो बहुत स्पष्ट है, ण के पश्चात अ है, यहां भी ण के पश्चात ई है, यहां भी ण के पश्चात ई है, अर्थात यह अंत में नहीं है। इसलिए यहां लिखा था पदांतस्य न।
अर्थात पद के अंत में नहीं हो, नहीं तो नहीं बदलेगा, जैसे रामान में न अंत में है, इसलिए यहाँ न न ही है। फिर इनमें र भी है, यहाँ भी र है, यहाँ री है, ऐसे ही श का उदाहरण भी बीच में आएगा, उसे लेंगे। लेकिन ये देखिए, इन दोनों के बीच में ये वर्ण भी आ गए हैं। ब्राह्मणा में र और ण के बीच में अ, म, अ है। रूप्यकाणी में र और ण के बीच में उ, प, य, अ, क और आ है। ग्रहणी के बीच में री और ण के बीच में ह और आ ये वर्ण आए हुए हैं। फिर भी हमने परिवर्तित कर दिया है, न को ण में परिवर्तित किया है, अर्थात णत्वम तत्र वर्तते। इसका उत्तर एक सूत्र के रूप में है। सूत्र है अट कुप वांग नुम व्यवाय अपि। सूत्र भी किसी और ढंग से लिखा गया है, लेकिन मैंने आपके लिए कुछ सरल कर दिया है, उसे अलग अलग कर दिया है ताकि थोड़ी स्पष्टता हो जाए। स्पष्टतार्थम हम सूत्रम किंचित सरल रूपेण लिखितवान। व्यवाय अपि का अर्थ है बाधा होने पर भी, व्यवाय अपि बाधा होने पर भी। स्पष्ट हो गया। भी क्या कहता है? यदि कुछ बाधा आ जाए तब भी, यदि कापि बाधा भवति तदपि, तदपि क्या? न को ण बनाएँगे। किसकी बाधा? केशाम वर्णानाम बाधा, स्वाभाविक है वर्ण की बाधा होगी, तो उसके लिए यह सूत्र दिया गया है। सूत्र का भाव क्या है वह मैं आपको बता रहा हूं। यहां अट से अभिप्राय है सभी स्वर। संस्कृत में एक प्रत्याहार होता है अट, और उस अट के अंतर्गत सभी स्वर आ जाते हैं। ये स्वर भी दीर्घ हो अथवा ह्रस्व हो, कोई भी हो। इसी के साथ साथ य, व, ह, र, कुप वांग नुम व्यवाय अपि, व्यवाय अपि बता चुका हूं, बाधा होने पर भी कुप में कवर्ग और पवर्ग, कवर्गे क ख ग घ ङ, पवर्गे प फ ब भ म, इसी के साथ साथ आ और न। यदि ये वर्ण र, श, री और ण के बीच में आ जाएं, एक शर्त के साथ कि वह ण अंत में नहीं हो, तो भी न को ण में परिवर्तित कर देते हैं। पुनः एक प्रश्न उठता है, पुनः एक प्रश्न आगच्छति, इनमें से कोई भी एक वर्ण आए या अधिक वर्ण आए, तो उत्तर है वर्ण इन्हीं में से होने चाहिए, ये कितने ही हो, सारे भी आ सकते हैं, एक भी आ सकता है, दो भी आ सकते हैं, अर्थात इन वर्णों का गुच्छ भी आ जाए। किन किन का? स्वरों का, य व ह र कवर्गस्य वर्णः, पवर्गस्य वर्णः, आ न, अनेन प्रकारेण एते वर्णाः पृथक् रूपेण अथवा गुच्छ रूपेण अपि निमित्तम अर्थात र श रि और परिवर्तन जो हुआ है अर्थात ण, इनके बीच में आ जाएं तब भी हम न को ण कर देते हैं, तब भी णत्व होगा, तदापि णत्वस्य भावः भविष्यति। आइए इसे फिर देखते हैं। देखिए र था, ण था, इनके बीच में अ म अ, अ स्वर है, म है अ। अब यहां देखिए स्वर है, पवर्ग का वर्ण है और फिर अस्वर है, तो बाधा बाधा नहीं मानी जाएगी, अतः न को ण बन चुका है। रूप्यकाणि, यहां देखिए र है, यहां ण है, र अपि अस्ति अत्र ण, उभयो मध्ये कति वर्णाः सन्ति? उ, प, य, अ, क, आ। आ उ स्वर, प पवर्ग, य य, अ स्वर, क कवर्ग, आ स्वर। अतएव बाधा बाधा न अस्ति, अतएव णत्वम् अभवत्। ग्रहाणि रि और ण मध्ये के वर्ण ह अत्र अस्ति, आ स्वरः, वर्णद्वयमेव केवलम्, अतः नकारस्य स्थाने ण अभवत्। और हम जानते हैं ये इसके बाद अ है, यहाँ ई है, यहाँ ई है, अतः अंतिम भी नहीं है। जो शर्त थी पदांतस्य न, वह भी पूरी होती है। अनेन प्रकारेण वयम् अत्र दृष्टवन्तः, यदि र एवं ण मध्ये, श एवं ण मध्ये, रि एवं ण मध्ये अट्कुपमाङ्नुम् इति संदर्भे अर्थात् स्वरः कवर्गस्य वर्णः, वर्णः पवर्गस्य वर्णः, य व ह र आ न, एते वर्णाः यदि आगच्छन्ति, एते वर्णाः बाधारूपेण न भवन्ति, तत्पश्चादपि णत्वस्य भावः तत्र भविष्यति। कानिचित् पुनः अत्र उदाहरणानि सन्ति। कराणां पश्यन्तु, र अस्ति, ण अस्ति, मध्ये आ आगच्छति, अतः बाधा न। गुरुणा र अस्ति, ण अस्ति, मध्ये उ अस्ति, बाधा न। दर्पेण र अस्ति, ण अस्ति, मध्ये प ए, बाधा न।
मूर्खेण र अस्ति, ण अस्ति, मध्ये ख, ए, बाधा न। पारायणं र अस्ति, ण अस्ति, मध्ये आ, य, अ। एते वर्णाः सन्ति, बाधा न अस्ति। एवमेव कर्मकराणाम् अत्रापि र अत्रापि र, परन्तु अस्मात् कारणात् ण अभवत्, मध्ये आ अस्ति। क्षामेण, भवन्तः तत्र द्रक्ष्यन्ति, अहं विशिष्टरूपेण अत्र वर्णविन्यासं कृतवान्। कारणं क्ष किम् अस्ति? क्ष मूलतः क, श वर्णयोः संयोगः अस्ति, संयुक्तवर्णः। तो यहाँ श आया है, श के बाद यहाँ ण जो था हो चुका है और बीच में देखिए सारे के सारे वर्ण आए हैं, इनकी बाधा नहीं मानेगी। कारणम आ स्वर है, म पवर्ग का है, ए पुनः स्वर है। अनेन प्रकारेण वयं दृष्टवन्तः र, श, ऋ पश्चात साक्षात न आगच्छति, तत्पश्चात अन्यः अपि कोऽपि वर्णः वर्तते तदा न इति वर्णः णकारस्य रूपं स्वीकरोति। और इन दोनों के बीच में यहाँ बताए गए वर्ण यानी स्वर, कवर्ग, पवर्ग, य, व, ह, र, आ, न आदि वर्ण आते हैं तो भी बाधा नहीं मानी जाती। यह एक वर्ण आ जाए, दो वर्ण आ जाएं अथवा गुच्छ के रूप में आ जाएं, गुच्छ रूपेण यदि सर्वे वर्णाः अपि आगच्छन्ति तदा अपि बाधा न स्वीक्रियते। न को ण बन जाता है, यही णत्व कहलाता है। अब हम कुछ उदाहरण देखेंगे। यदि इनके अतिरिक्त कोई और वर्ण आए तो क्या न को ण बनेगा कि नहीं बनेगा, उदाहरणों से हम समझने का प्रयास करते हैं। अधुना अत्र कानिचित् पदानि लिखितानि सन्ति, तानि वयं पश्यामः। मारीचेन, रश्मिना, कार्यदर्शिना, दृश्यमानम। यहाँ अब कुछ और पद लिखे गए हैं, हम उन्हें देखते हैं। इनमें न को ण नहीं हुआ है। अत्र वयं पश्यामः न न एव अस्ति, ण न अभवत्। क्यों नहीं हुआ? यह भी समान पद में है और अंत में नहीं है पद के, तो फिर क्यों ऐसा हुआ है? अब हम इसे देखते हैं। मारीचेन इति पदे के के वर्णाः सन्ति? म, आ, र, इ, च, ए, न, अ। रश्मिना, र, आ, श, म, इ, न, आ। कार्यदर्शिना, क, आ, र, य, अ, द, अ, र, श, इ, न, आ।
दृश्यमानं द ऋ श य आ म आ न अ म। एतेषु सर्वेषु पदेषु वयं पश्यामः न न एव अस्ति, ण रूपेण न अस्ति। किं कारणं? यद्यपि निमित्तमपि अस्ति। र अत्रापि र अस्ति, अत्रापि र अस्ति, अत्र ऋ अस्ति, तत्पश्चात् अपि न अभवत्। कारणं किम्? अधुना वयं पश्यामः। पश्यन्तु, र और न के बीच में कौन कौन से वर्ण हैं। मारीचेन में ई है, च है, ए है, और हम देख चुके हैं यदि ये वर्ण आ जाते हैं, स्वर, कवर्ग, पवर्ग, ह, य, व, ये वर्ण आ जाते हैं तो बाधा बाधा नहीं मानी जाती। अन्य वर्ण आ जाएं तो बाधा बाधा मानी जाती है। तत्र वयं पश्यामः, ई अस्ति, स्वरः अस्ति, बाधा न अस्ति। अत्रापि ए अस्ति, स्वरः अस्ति, बाधा न अस्ति, परंतु अत्र मध्ये च आगतः, च वर्णः आगतः। इनमें च वर्ण का स्थान नहीं है। कवर्ग है, क ख ग घ ङ, चवर्ग नहीं है, पवर्ग है, प फ ब भ म, ह य व भी हैं, लेकिन च आने के कारण यह बाधा बाधा मानी जाएगी। अतः न न के रूप में रहा है, ण नहीं बना है। एवमेव अत्र निमित्तम यानी कारण, न को ण बनाने का कारण निमित्त र तो है, न भी है, लेकिन न नहीं बदला, न वर्ण से परिवर्तनम न अभवत्, अन्ते अपि न, न अस्ति, पश्चात आ अस्ति। कारणं किं पश्यामः। आ स्वरः बाधारूपेण न अस्ति, कारणम् अत्र स्वरः वर्तते। म पवर्ग का वर्ण है, यह भी बाधा नहीं है, सो एषा बाधा न अस्ति, एषा वर्ण अपि बाधा न, स्वरः अपि बाधा न, परंतु श अत्र न वर्तते, ह य व अस्ति, श न अस्ति, अतएव श बाधा है, इसलिए न को न नहीं बना है। एवमेव अत्र पश्यामः, र अस्ति परंतु न अस्ति, ण न अभवत्, कारणं य बाधा नहीं है, अ बाधा नहीं है स्वर होने के कारण। अ बाधा नहीं है स्वर होने के कारण। बाद में यहाँ एक र और आया है, लेकिन यहाँ देखते हैं श आ गया है, यह तो बाधा नहीं है। अब हम देखेंगे इस र के कारण होने के कारण भी ये परिवर्तन होना चाहिए था, लेकिन नहीं है। दो बार र आया है, लेकिन बाधा किस किस की है? द की और श की। द और श बीच में आने के कारण जो बाधा के रूप में स्वीकार किए गए हैं, परिणामतः न ण नहीं बना। एवमेव दृश्यमानम निमित्त री है, लेकिन न को ण नहीं बना। कारण स्पष्ट है, य बाधा नहीं, आ बाधा नहीं, म बाधा नहीं, आ बाधा नहीं, परंतु श बाधा है, इस सूची में श नहीं है। अनेन प्रकारेण वयं पश्यामः र, रि, श और न। शर्त यह है कि वो अंत में नहीं हो। इनके बीच में कुछ वर्ण बाधा के रूप में माने जाते हैं, उसे न को न बनाने में कुछ वर्ण बाधा के रूप में नहीं माने जाते, न को वर्ण बनाने के रूप में। ये वर्णाः बाधा रूपेण न सन्ति। वयं ज्ञातवन्तः स्वरः कवर्गस्य क ख ग घ ङ इति वर्णः, पवर्गस्य प फ ब भ म इति वर्णः, पुनः ह वर्णः, य वर्णः, व वर्णः। एते वर्णाः बाधारूपेण न सन्ति, अतः न ण इति वर्णस्य स्वरूपं स्वीकरोति। अनेन प्रकारेण अन्ये वर्णाः यदि आगच्छन्ति बाधारूपेण भवन्ति। यह पूरा भाव णत्व का भाव है। जब हम न को ण में परिवर्तित करते हैं, कुछ शर्तें हैं, तत्र केचन नियमाः सन्ति। मैं एक बार दोहराऊंगा उन नियमों को, स्वयं ही समझ जाएंगे कि आप क्या क्या समझे हैं और क्या क्या नहीं समझे। णत्व क्या होता है? णत्व इत्यनेन कः अभिप्रायः? नकार को ण बनाना। किम सर्वदा? न, हमेशा नहीं। यदि र श मूर्धन्य और री इनके पश्चात न आ जाता है, न को ण बनाते हैं। परंतु कब? दो शर्तें प्रमुख रूप से हैं। न अंत में नहीं होना चाहिए, दूसरा समान पद होना चाहिए। तो न ण में परिवर्तित होगा निमित्त के कारण। पुनः एक बिंदु र, श और रि और न के बीच में यदि कुछ वर्ण ऐसे हैं आ जाएं तो बाधा नहीं मानी जाती है न को ण बनाने में। और उस सूची में है स्वर क ख ग घ ङ कवर्ग के वर्ण, पवर्ग प फ ब भ म ये वर्ण, ह य और व। ये वर्ण एक वर्ण आ जाए अथवा गुच्छ के रूप में आ जाए, बाधा बाधा नहीं मानी जाती है। अन्य यदि वर्णाः आगच्छन्ति ते वर्णाः बाधां स्थापयन्ति, वे बाधा स्थापित करते हैं। किसमें? न को ण बनाने में। णत्वस्य प्रक्रियायाः बाधा रूपेण भवन्ति अन्ये वर्णाः इति वयं ज्ञातवन्तः। वयं पुनः मिलामः। धन्यवादः।